Hello guys, welcome back to micro classes. हमारे बीएड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है, जिसमें आज का हमारा सब्जेक्ट रहने वाला है pedagogy of social science. Topic आज का हमारा रहेगा Lecture method, व्याख्यान विधि। अब Lecture method का क्या अर्थ है, परिभाषा क्या है, इसके गुण व दोष, यह सब हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। बीएड एग्जाम्स की अगर बात की जाए तो यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में लॉन्ग व शॉर्ट दोनों रूप में आपको देखने को मिल जाएगा। लॉन्ग में आता है तो आपसे सब कुछ पूछ लेंगे, उसका अर्थ बताकर गुण दोष बता दीजिए। शॉर्ट में आता है आपसे या तो गुण पूछ लेंगे या दोष पूछ लेंगे या फिर खाली अर्थ ही पूछ लेंगे। इस तरह से आपके पेपर में आता है और इसी तरह से आप इसका आंसर दे सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपके बीएड एग्जाम्स के लिए, क्योंकि यह विधि आज भी सबसे ज़्यादा प्रभावी मानी जाती है। बीएड एग्जाम्स की बात करें तो आपके पेपर में व्याख्यान विधि देखने को मिल जाएगा, व्याख्यान व्यूह रचना देखने को मिल जाएगा या व्याख्यान प्रविधि देखने को मिल जाएगा। कुछ भी मिले जो पेपर में आए वही वर्ड आप लिखते जाना, विधि आए विधि लिखते जाना, व्यूह रचना आए व्यूह रचना लिखते जाना, प्रविधि आए प्रविधि लिखते जाना। ये सब होते क्या है वह मैं आपको बता चुका हूँ पिछले वीडियोज में। अब व्याख्यान विधि क्या होती है आप सभी जानते ही हैं, Lecture method. टीचर आपके कमरे में आता है, आप पढ़ रहे हैं, स्टूडेंट है, टीचर आपके कमरे में आता है, जो भी उसका आज का पाठ है उस पाठ को वह बोलकर आपके सामने प्रस्तुत करता है। अपने टॉपिक को, अपने सब्जेक्ट को, अपने लेसन को टीचर जब भाषण के द्वारा बोलकर, व्याख्यान के द्वारा छात्रों के समक्ष प्रस्तुत करे, वह जो विधि टीचर यूज कर रहा है उस टाइम पर, उसे हम कहते हैं व्याख्यान विधि। अब इसमें क्या होता है, टीचर सामने आता है, खड़े होके बोलना शुरू कर देता है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। बच्चे चुपचाप सुनते रहते हैं, वे कुछ काम नहीं करते, बस सुनते रहते हैं। कभी-कभी टीचर आपका ब्लैक बोर्ड पर भी लिखता है, कभी कोई हो सकता है टीचिंग एड भी दिखा सकता है, किताब भी दिखा सकता है आपको, किताब में ऐसा लिखा हुआ है। ये सब काम आपके सेकेंडरी हो जाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से यह है बच्चों को सिर्फ सुनाता रहता है अपनी बातें और बच्चे सुनते रहते हैं, जिसके आधार पर हम कह सकते हैं यहाँ पर बच्चे क्या है, निष्क्रिय हैं, टीचर क्या है, सक्रिय है, क्योंकि टीचर काम कर रहा है और बच्चे चुपचाप बैठे हुए हैं, जिस कारण यह विधि आपके टीचर सेंटर्ड मेथड हो जाता है। चाइल्ड सेंटर्ड यह नहीं है, बाल केंद्रित विधि यह नहीं है। सबसे पुरानी विधि यही है, वेदों के टाइम से यही चली आ रही है। ऋषि मुनि आपके भाषण देकर ही अपने बच्चों को शिक्षा प्रदान करते थे, सबसे पुरानी विधि है। और वर्तमान समय में भी अगर भारतीय विद्यालयों की बात की जाए, इस विधि ने महत्वपूर्ण स्थान घेर रखा है। उसका कारण है हमारी क्राउडेड क्लासें, ज़्यादा बच्चे होते हैं हमारी क्लास में। एक डेफिनेशन देख लेते हैं टी एस रिस्क के अनुसार व्याख्यान उन सभी तथ्यों व सिद्धांतों का स्पष्टीकरण है जिनको शिक्षक चाहता है कि उसे सुनने वाले समझे। मतलब व्याख्यान क्या है? स्पष्टीकरण है तथ्यों व सिद्धांतों का, जिनको एक शिक्षक चाहता है कि जिन्हें मैं कह रहा हूँ या जो सुन रहे हैं मैं उसे समझ जाएं, जो मैं तथ्य समझा रहा हूँ मैं बच्चे समझ जाएं। यह डेफिनेशन आपकी टी एस रिस्क की है, अच्छी डेफिनेशन है आपकी, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हो जाती है क्योंकि लेक्चर के बारे में काफ़ी कुछ बता देती है यह डेफिनेशन। अब बात कर लेते हैं आपके व्याख्यान विधि के क्या क्या गुण रहने वाले हैं। व्याख्यान विधि के अगर गुण की बात की जाए, सबसे पहला पॉइंट आपका हो जाता है समय की बचत होती है। अब टीचर यहाँ पर खड़ा होकर कुछ भी बोलता रहता है, बच्चे चुपचाप सुन लेते हैं, टॉपिक आपका जल्दी खत्म हो जाता है। अगर विज्ञान में टीचर किसी गैस के बारे में बता रहा है या फिर जल के बारे में बता रहा है कि एच टू प्लस ओ इस तरह अगर आप मिलाएं वह बन जाता है आपका एच टू ओ। अब टीचर ने यह बोलकर बता दिया, उसका काम खत्म हो गया, भाषण विधि हो गई। इसके अलावा अगर टीचर यह करके दिखाने लगता तो कितनी एनर्जी वेस्ट होती, कितना समय खर्च होता। इस वजह से जो व्याख्यान विधि है यह समय व एनर्जी की काफ़ी बचत कराती है। सेकंड पॉइंट हमारा हो जाता है छात्रों की तर्क शक्ति का विकास करती है। तर्क शक्ति कैसे? बच्चे बस सुनकर ही सीखते हैं, सुन वे सोचते हैं कि जो टीचर कह रहा है वह हम जल्दी जल्दी समझते चलें, सोचते चलें और सीखते चलें, क्योंकि उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। इससे बच्चे अपने दिमाग पर जोर देते हैं, चीज़ों को अच्छी तरह से सोचते हैं, जिससे उनकी तर्क शक्ति विकसित हो जाती है। थर्ड पॉइंट आपका हो जाता है इस विधि में अधिक धन व श्रम नहीं लगता। श्रम मतलब मेहनत नहीं लगती अधिक, और इसके अलावा धन पैसा भी अधिक खर्च नहीं होता, बड़े बड़े टीचिंग एड वगैरह नहीं लाने पड़ते। इसमें टीचिंग एड कम भी लाओ या ना भी लाओ तो भी काम चल जाता है, जो आपका Lecture method है। फोर्थ पॉइंट हो जाता है अधिक, यही बात मैं कह रहा था, जो क्राउडेड क्लासें हैं उनमें यह अधिक प्रभावी है। अगर आपकी क्लास में अराउंड हंड्रेड बच्चे हैं तो आप चीज़ें कर कर के नहीं सिखा सकते या हर बच्चे के साथ बात कर कर के उसे नहीं सिखा सकते, जबकि सामने खड़े होकर आप लेक्चर दे सकते हैं। इससे बच्चे क्या करेंगे, सुनते रहेंगे और हम समझते हैं कि सभी सीख गए होंगे, जितना सीख गए होंगे उतना ही ठीक है, बाकी सभी बच्चे नहीं सीखते और जितनों ने सीखा है मैं भी पूरा नहीं सीखते Lecture method में। फिफ्थ पॉइंट हो जाता है हमारा, यह अत्यंत सरल, संक्षिप्त व तीव्र गति से चलने वाली विधि है। सरल है, टीचर को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही, पैसा नहीं खर्च हो रहा है, और क्या चाहिए, सरल विधि है। संक्षिप्त है, ज़्यादा कुछ चोचलेबाजी नहीं करनी पड़ रही है, टीचर को आराम से आता है, खड़ा होकर बोल के चला जाता है, संक्षिप्त है, ज़्यादा कुछ विस्तृत रूप नहीं है इस विधि का। तीव्र गति से चलती है, जल्दी हम काम खत्म कर सकते हैं, अपना लेसन वगैरह जल्दी खत्म कर सकते हैं। सिक्स्थ पॉइंट हो जाता है प्रस्तावना बहुत अच्छे से प्रस्तुत कर सकते हैं हम। अगर हमें किसी चैप्टर को नहीं पढ़ाना, पहले उसकी बस प्रस्तावना दे रहे हैं हम, एक इंटरफेस सा प्रिपेयर कर रहे हैं बच्चों के लिए, उसके लिए Lecture method सबसे अच्छा है, इसी का ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है। छात्रों पर नियंत्रण रखना आसान होता है क्योंकि टीचर है, देख रहा है सभी बच्चों को, यहाँ भी देख रहा है, बोल रहा है बच्चों के सामने खड़ा होकर सभी बच्चों को देख रहा है, इस लड़की ने कुछ गलती की, इसे चांटा दिखा दिया, इस तरह से छात्रों पर जो नियंत्रण करना है आसान हो जाता है टीचर को, कौन गलती कर रहा है उसे डायरेक्ट आप चांटा दिखा सकते हैं, आंख दिखा सकते हैं, इस तरीके से क्लास को आप कंट्रोल कर सकते हैं। एट्थ पॉइंट हमारा हो जाता है, जो इंडियन क्लासेज हैं अभी भी इतनी डेवलप नहीं हुई है, शामपट भी नहीं कहीं कहीं मिलता, रूरल एरिया में आप जाएंगे डेस्क भी टूटी हुई है, बच्चे पता नहीं कैसे कैसे बैठे हैं, इस तरह से। तो इन कंडीशंस में जहाँ पर आपको पर्याप्त सामान भी नहीं मिल रहा जो बेसिक है, वहाँ पर आपके Lecture method अच्छा है। अब वहाँ पर आपके जहाँ पर ब्लैक बोर्ड भी नहीं है उस स्कूल में आप जाकर कहें कि इन्हें आप कार्यविधि करके दिखाओ सारी चीज़, टीचिंग एड महंगे महंगे लाओ, अरे भाई टीचिंग एड महंगे महंगे तो भाड़ में गए, हमारे पास तो ब्लैक बोर्ड भी नहीं है ना, पहले तो ब्लैक बोर्ड चाहिए। तो ऐसी कंडीशंस में यह विधि अच्छी हो जाती है। नाइन्थ पॉइंट हमारा हो जाता है भाषा संबंधी जो कौशल हैं उनका विकास कर देती है यह, क्योंकि बच्चे सुनते हैं, हम क्वेश्चन आंसर भी बच्चों से करते हैं और बच्चे बोलते भी हैं। इस तरह से जो भाषा के कौशल हैं या भाषा है अच्छी हो जाती है इस विधि के द्वारा। टेंथ पॉइंट हो जाता है हमारा गुण में, जो श्रवण इंद्रियां हैं उनका अच्छा प्रशिक्षण हो जाता है, बच्चे सुनते रहते सुनते रहते सुनने में अच्छे हो जाते हैं। जो सुनने वाला कौशल है बच्चों का वह अच्छा विकसित होता है। अब व्याख्यान विधि के दोष की बात कर लेते हैं हम, कौन कौन से दोष व्याख्यान विधि में हमें देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि व्याख्यान विधि ओल्डेस्ट है, सबसे पुरानी विधि है यह व्याख्यान विधि। इसके बाद काफ़ी सारी विधि बनी है। क्यों बनी है मैं, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी कमियां थी व्याख्यान विधि में। क्या क्या कमियां थी अब मैं देख लेते हैं हम। यह शिक्षक केंद्रित विधि है, मनोविज्ञान के नियमों के खिलाफ है। मनोविज्ञान कहता है बच्चे जब सीखेंगे अगर मैं खुद सक्रिय हैं, ऐसा नहीं है ये बाबू आपका बंदूक चला रहा है यहाँ पर, वो साहब कहाँ देख रहे हैं हमें पता ही नहीं, मैम किसको फेंक कर चौक मार रही है और किसको लगे कुछ पता ही नहीं है। यहाँ पर टीचर खड़े होकर बोल रहे हैं और बच्चे सुन रहे हैं, बच्चे निष्क्रिय हैं, टीचर सक्रिय है। यह मनोविज्ञान के नियमों के खिलाफ है, जिस कारणवश यह विधि हमारी बेकार हो जाती है। सेकंड पॉइंट हमारा हो जाता है बच्चे निष्क्रिय श्रोता बन जाते हैं, बच्चे चुपचाप सुन रहे हैं टीचर जो भी बोल रहा है, न तो मैं ये सोचते हैं हमें इसे सीखना है। काफ़ी बच्चे होते हैं जो सोचते हैं टीचर आया और चला गया हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, निष्क्रिय श्रोता हो जाते हैं, उन्हें कुछ करने की आदत नहीं पड़ती, उल्टा सुनने की पड़ जाती है। थर्ड पॉइंट भी हमारा यही हो जाता है कि बच्चों की भागीदारी बहुत कम हो जाती है, भागीदारी इतनी नहीं लेते बच्चे। फोर्थ पॉइंट हो जाता है हमारा, इससे प्राप्त ज्ञान अस्थायी होता है। अब आप खुद सोचिए, टीचर आया लेक्चर दे के चला गया, ठीक है आपने बहुत कुछ सीख लिया हम मान लेते हैं, लेकिन तीन चार दिन बाद उसमें से कितनी चीज़ें आपके याद रहेंगी। जो काम आप करके सीखते हैं, करके सीखने को ही अच्छा माना जाता है, लेकिन जो खाली आप सुनकर सीखते हैं वह परमानेंट नहीं होता, करके सीखना परमानेंट माना जाता है।
विद्यार्थी ज्ञान अर्जन के लिए शिक्षक पर निर्भर हो जाते हैं। इसमें क्या होता है, बच्चे सुनते रहते हैं और ज्ञान ग्रहण करते रहते हैं। अब अगर बच्चों को कोई कहता है कि आपको अब नया ज्ञान प्राप्त करना है तो बच्चे सोचते हैं टीचर हमें बोल के बताएगा, हमें ज्ञान मिल जाएगा। खुद करके सीखने का, बच्चों में खुद कुछ करने का जो गुण है वह विकसित नहीं होता। हमें नया ज्ञान प्राप्त करना है तो खुद कुछ करना होगा, वह गुण विकसित नहीं होगा। सिक्स पॉइंट हो जाता है, प्राथमिक कक्षाओं में उपयोगी नहीं है क्योंकि प्राथमिक कक्षा के बच्चे इतना लेक्चर पर ध्यान नहीं देते। आप देख रहे हैं ऐसा आप खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, पीछे देख रहे हैं या किधर देख रहा है, टीचर आपके चाहे कुछ भी करता रहे, बच्चे नहीं टीचर पर ध्यान देंगे। लेकिन अगर आप कोई एक्टिविटी कराएंगे तब बच्चे उस पर अधिक ध्यान देंगे। सेवन पॉइंट हमारा हो जाता है, इस विधि में टीचर द्वारा दिए गए तथ्यों को बच्चे याद करते हैं, रटते हैं और रटना यह शब्द हमारा गलत है, हमें बच्चों को रटाना नहीं है, याद नहीं कराना है, कुछ भी करके सिखाना है उन्हें। एट्थ पॉइंट हो जाता है हमारा, कभी-कभी ऐसा होता है कि टीचर वास्तविक विषय से हट जाता है, टॉपिक हमारा कुछ और चल रहा है, टीचर व्याख्या करता करता किसी और टॉपिक की बात करने लगा या फिर किसी बच्चे ने कुछ और टॉपिक क्लास में उठा दिया, टीचर टॉपिक से ही भटक गया और पूरा पीरियड उस दूसरे टॉपिक पर ही खत्म हो जाता है। यह भी कभी-कभी होता है। नाइन्थ पॉइंट हमारा हो जाता है, बच्चे इसमें क्या करते हैं, सिर्फ श्रवण करते हैं, इतना ज़्यादा बोलते नहीं हैं, इतना ज़्यादा लिखते नहीं हैं, इतना ज़्यादा कोई एक्टिविटी नहीं करते। इसमें क्या होता है, बच्चों का सिर्फ श्रवण कौशल का विकास होता है, बाकी जो तीन कौशल हैं वे कहीं ना कहीं पीछे छूट जाते हैं। टेंथ पॉइंट हमारा हो जाता है, टीचर जो है टीचिंग एड्स यूज नहीं करते इसमें, जिन्हें हम टीचिंग एड्स कह देते हैं, टी ए। इस विधि में इतने ज़्यादा टीचिंग एड टीचर नहीं यूज करता, अवॉइड ही करता है। हार्डली कभी कभार कोई टीचिंग एड टीचर लेके आ गए, अदरवाइज नहीं लाते थे। ये इस विधि का नुकसान हो जाता है। ये आपकी व्याख्यान विधि थी। अर्थ, गुण, दोष, आई होप सब आप समझ पाए होंगे। टीचर खड़ा होता है, क्लास में बोलता है, वह आपकी व्याख्यान विधि हो जाती है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे अपने बीएड ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं। बीएड की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.